नमस्कार साथियों, आप सभी का तहे दिल से स्वागत है हमारे YouTube channel Priyam tutorials current affairs में। यहाँ पर हम Daily Current Affairs की एक सीरीज़ चला रहे हैं जिसके अंतर्गत आपको प्रतिदिन पर डे पंद्रह क्वेश्चन की एक वीडियो मिलती है जो कि आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आज हम डिस्कस करेंगे अठारह मार्च दो हज़ार चौबीस के दिन घटित हुई पंद्रह महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में और उससे रिलेटेड पंद्रह क्वेश्चंस के बारे में। तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है, Who has been appointed as the new C B S E chief? नए सी बी एस ई प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं जयदीप हंसराज, दिनेश शुक्ला, राहुल सिंह एंड लक्ष्मी सिंह। तो इसका जो करंट करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, राहुल सिंह। चलिए इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में जान लेते हैं। राहुल सिंह कौन है? राहुल सिंह एक सीनियर ब्यूरोक्रेट यानी कि एक वरिष्ठ नौकरशाह हैं जो कि चेयरपर्सन बनाए गए हैं Central Board of Secondary Education यानी कि सी बी एस ई के। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन का आंसर है राहुल सिंह। दूसरा question, on which day Ordnance Factories Day in India is observed every year? यानी कि भारत में आयुध निर्माणी दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो सबसे पहले तो आपको बताते चलें कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज डे से आप समझ पा रहे होंगे कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री से रिलेटेड है। और ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ क्या होती हैं? ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ वो फैक्ट्रीज़ होती हैं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आती हैं और जो हमारी आर्म फोर्सेस को आर्म्स प्रोवाइड कराती हैं, यानी कि गोला बारूद, बंदूक, इन सब का निर्माण यहाँ पर किया जाता है। तो इस क्वेश्चन के ऑप्शंस हैं उन्नीस मार्च, अठारह मार्च, सत्रह मार्च और सोलह मार्च। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी, अठारह मार्च। तो एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री हर साल ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे हर साल अठारह मार्च को मनाया जाता है और ये एक स्पेशल दिन है जो कि हम सेलिब्रेट करते हैं to honour the Indian ordnance factories that provides arms and ammunition to the Indian arm forces. जैसा कि मैंने बताया था अभी कि यहाँ पर जो आयुध कारखाने ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज होती हैं वो क्या होती हैं, वो आ, ऐसे कारखाने होते हैं जो भारतीय सशस्त्र बलों को हथियार और गोला बारूद प्रदान करते हैं और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आते हैं। Next question, recently Lama Lobzang passed away at the at an age of ninety four, who was he? हाल ही में लामा लोबजांग को लामा लोबजांग का चौरानवे वर्ष की आयु में निधन हुआ है। वह कौन थे? सिंगर, राइटर, कैनवास आर्टिस्ट या प्रोमिनेंट ट्राइबल लीडर? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option D, prominent tribal leader.
तो सॉल्यूशन देख लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति यानी कि the National Commission for Scheduled Caste and Scheduled Tribe आयोग के पूर्व सदस्य और लद्दाख के प्रमुख बौद्ध भिक्षु जिन्हें लामा लोबजेंग के नाम से जाना जाता है, उनका नई दिल्ली में उनके आवास पर अभी निधन हुआ है और वो चौरानवे वर्ष के थे। यानी कि जो लामा लोबजांग है वो कौन थे? लामा लोबजांग एक प्रोमिनेंट ट्राइबल लीडर थे जो शेड्यूल कास्ट और schedule tribe National Commission for Schedule Caste and Scheduled Tribes के फॉर्मर मेंबर रह चुके हैं। Next question, who among the following have received Diana Memorial Award? निम्नलिखित में से किसे डायना मेमोरियल अवार्ड प्राप्त हुआ है? ऑप्शंस इस प्रकार हैं: Uday Bhatia and Mansi Gupta, T M Krishna and Neena Prasad, Harnaaz Sandhu and Nandita Banna, Neetu Sinha and Reena Agarwal. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option A, Uday Bhatia and Mansi Gupta. तो उदय भाटिया और मानसी गुप्ता आ, को दिया गया है प्रेस्टिजियस प्रतिष्ठित डायना मेमोरियल अवार्ड। यह पुरस्कार हर दो साल में दिया जाता है और ये किसकी याद में दिया जाता है? राजकुमारी डायना की याद में दिया जाता है। यह असाधारण युवाओं को उनके मान उनके सामाजिक कार्यों या मानवीय सेवाओं के लिए मान्यता देता है, यानी कि it recognizes exceptional youth for their social work और humanitarian services. Next question, which of the following I I T has recently signed an M O U with the Ministry of Heavy Industries to encourage innovation and advance the automotive automotive and electric vehicle E V sector? निम्नलिखित में से किस आई I T ने हाल ही में नवाचार को प्रोत्साहन करने और ऑटोमोटिव और इलेक्ट्रिक वाहन ई वी क्षेत्र को आगे बढ़ाने के लिए भारी उद्योग मंत्रालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस कुछ इस प्रकार हैं: I I T Kanpur, I I T Roorkee, I I T Guwahati and I I T Gandhinagar. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option B, I I T Roorkee. इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में देख लें कि जो मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज़ है, यानी कि <clears throat> भारतीय उद्योग मंत्रालय, जो भारतीय उद्योग मंत्रालय है उसने एक एम ओ you sign किया है with I I T Roorkee to encourage innovation and advance the automotive, electric and electric vehicle sector. Next question, who has won the global book uh, sorry who has won the Golden Book Award two thousand twenty-four for the book Breaking Free Embracing Me, Healing from Childhood uh, Childhood Abuse and Toxic Conditioning? Breaking Free Embracing Me, Healing from Childhood Abuse and Toxic Conditioning पुस्तक के लिए गोल्डन बुक दो हज़ार चौबीस का पुरस्कार किसने जीता? ऑप्शंस हैं राखी कपूर, सुधा मूर्ति, अनुजा चौहान या अनुपम खेर। और इसका करेक्ट आंसर है option A, Rakhi Kapoor.
सोल्यूशन देखते हैं इसका। आ, सबसे पहले हम ये जान लें कि जो गोल्डन बुक अवार्ड दिया जाता है वो विंग्स पब्लिकेशन इंटरनेशनल के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। और इस साल की बात करें सन दो हज़ार चौबीस में ऑथर राखी कपूर को उनका सेकंड गोल्डन बुक अवार्ड दिया गया है, जो कि उनकी छब्बीसवीं किताब जिसका टाइटल है breaking free embracing me healing from childhood abuse and childhood abuse and toxic conditioning के लिए दिया गया है। Next question, in which state oblique union territory scientist have recently discovered a new colourful flowering plant species called Begonia narhari? वैज्ञानिकों ने हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में बेगोनिया नरहरी नामक एक नई रंगीन फूल वाले पौधे की प्रजाति की खोज की है? ऑप्शंस हैं जम्मू एंड कश्मीर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश या आसाम। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option C, Arunachal Pradesh. Scientists have discovered a new colorful flowering plant species Begonia narhari in the Mishmi Hills in Lohit district, Arunachal Pradesh. वैज्ञानिकों ने अरुणाचल प्रदेश के लोहित जिले में मिशमी पहाड़ियाँ में एक नंगी एक नई एक नई रंगीन फूल वाले पौधे की प्रजाति बेगोनिया नरहरी की खोज की है। The species has been named after Professor Garikapati Narahari Shastri, who was the former director of C S I R N E I S T Jorhat, Assam. यानी कि ये जो फूलों की नई प्रजाति का जो एक तरह से इसकी जो डिस्कवरी हुई है उसका नाम प्रोफेसर गरिकापति नरहरि शास्त्री के नाम पर रखा गया है। और जो प्रोफेसर गरिकापति नरहरि शास्त्री थे वो कौन थे? वो C S I R N I N I N E I S T के पूर्व निदेशक थे। अब आप कहेंगे कि सर ये सी एस I R और N E I S T क्या है? सी एस I R का फुल फॉर्म होता है Council of Scientific and Industrial Research और N E I S T के फुल फॉर्म है North India Institute of Science and Technology. तो इनके पूर्व निदेशक यानी कि पूर्व फॉर्मर डायरेक्टर थे प्रोफेसर गरिकापति नरहरि शास्त्री, उनके नाम पर ही इस फूलों की प्रजाति का नाम रखा गया है Begonia narhari. Next question, where has startup Mahakumbh, one of the largest events that showcase India's startup ecosystem, have started on eighteenth March two thousand twenty four? Bharat के स्टार्टअप इकोसिस्टम को प्रदर्शित करने वाले सबसे बड़े आयोजनों में से एक स्टार्टअप महाकुंभ अठारह मार्च दो हज़ार चौबीस को कहाँ शुरू हुआ है? ऑप्शंस हैं न्यू दिल्ली, हैदराबाद, लखनऊ, नोएडा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, न्यू दिल्ली। इसका सोल्यूशन देखते हैं।
नई दिल्ली में तीन दिवसीय स्टार्टअप महाकुंभ शुरू हुआ है। A three day startup Mahakumbh begins in New Delhi और इसका एम है to connect startups with inventors including venture capitalist, investors and potential corporate partners. इसका उद्देश्य उद्यम पूंजीपतियों, निवेशकों और संभावित कॉरपोरेट भागीदारों सहित आविष्कारकों के साथ स्टार्टअप को जोड़ना है। Next question, who has been awarded the P V Narasimha Rao Memorial Award in two thousand twenty four? दो हज़ार चौबीस में पी वी नरसिंहा राव मेमोरियल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं मुकेश अंबानी, रतन टाटा, गौतम अडानी या पीयूष बंसल। तो इसका जो करेक्ट आंसर है option B, Ratan Tata. Tata Sons के पूर्व चेयरमैन रतन टाटा को प्रतिष्ठित P V Narasimha Rao memorial award से सम्मानित किया गया है। Ratan Tata, former chairperson of former chairman of Tata Sons, has been bestowed with the prestigious P V Narasimha Rao Memorial Award. He received the award for his outstanding philanthropic contributions. The award uh, ceremony took place in Mumbai. उन्हें उनके उत्कृष्ट परोपकारी योगदान, फिलैंथ्रोपिक मीन्स परोपकारी योगदान के लिए पुरस्कार मिला है और यह पुरस्कार सम्मान समारोह मुंबई में आयोजित हुआ था। Next question, what is the new name of Ahmednagar? Ahmednagar का नया नाम क्या है? ऑप्शंस पढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ये अहमदनगर की जो बात हो रही है, ये अहमदनगर महाराष्ट्र के अंदर आता है। तो अहमदनगर का हाल ही में नाम बदला गया है। ऑप्शंस हैं कि इसका नया नाम क्या है, अहिल्यानगर, छत्रपति संभाजी नगर, धाराशिव नगर या नाना जगन्नाथ नगर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, अहिल्यानगर। तो महाराष्ट्र के अहमदनगर का नाम बदलकर अहिल्यानगर रखा जाएगा, ऐसा मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने घोषणा की है। Maharashtra Ahmednagar to be renamed as Ahilyanagar, announces C M Eknath Shinde. Ahilyanagar Ahilyabai Holkar को समर्पित होगा, जो मराठा साम्राज्य की वंशानुगत रानी थीं और उनका जन्म अहमदनगर जिले के चौंडी गांव में हुआ था। Ahilyanagar will be dedicated to Ahilyabai Holkar, who was the hereditary queen of the Maratha Empire and was born in Chondi village of Ahmednagar district. Next question, what is the theme of International Day of Action for Rivers two thousand twenty four? यानी कि नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस दो हज़ार चौबीस का विषय क्या था? आपको बताते चलें कि International Day for Action for Rivers हर साल चौदह मार्च को मनाया जाता है। तो इस वर्ष दो हज़ार चौबीस में इसकी थीम क्या थी? ऑप्शंस है the importance of rivers for biodiversity, rights to rivers, water for all, accelerating change. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option C, water for all.
आ, हर साल चौदह मार्च को दुनिया भर के लोग नदियों के अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस मनाते हैं। Every year on March fourteenth people around the world observe the International Day of Action for Rivers. यह विशेष दिन जो अब अपने पच्चीसवें वर्ष में है, हमारी नदियों की रक्षा करने, उनके महत्व का जश्न मनाने और अधिक लोगों को इस बारे में जागरूक करने पर केंद्रित है कि वो इतनी महत्वपूर्ण क्यों हैं। यानी कि जो ये इस साल जो International Day for Action of Action for Rivers मनाया गया है, ये पच्चीसवीं बार मनाया जा रहा है। और बेसिकली इसको मनाने का उद्देश्य होता है to focus on protecting our rivers, celebrating their importance and making more people aware of why they matter so much. Next question, P B शब्द हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? पीबी शब्द is recently launched by which ministry? Options कुछ इस प्रकार हैं: Ministry of Electronics and Information Technology, Ministry of Commerce and Industry, Ministry of Information and Broadcasting, Ministry of Communications. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option A, Ministry of Electronics and Information Technology. तो the government has unveiled P B Shabd, a new sharing initiative by Prasar Bharati, D D News and Akashvani News along with an updated news on the air mobile app. यानी कि सरकार ने प्रसार भारती, डीडी News और आकाशवाणी News की समाचार साझाकरण पहल P B S P B शब्द S H A D B का अनावरण किया है। साथ ही updated news on the air mobile app भी लॉन्च किया है। अब इसका एम क्या है? इसका एम बेसिकली है aim to revolutionise the news industry by offering accurate and meaningful content to print and electronic media national wide nation wide, benefiting small news organisation. मतलब हुआ कि जो छोटे छोटे News ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जिनके पास बड़ा बजट नहीं होता है, जो बड़ा बजट बड़ा बड़े बजट का इस्तेमाल करके News कलेक्ट नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए एक वन प्लेट एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है जहां से क्या कर सकते हैं वो एक्यूरेट और मीनिंगफुल कंटेंट अपने लिए कैप्चर कर सकते हैं और उसे वो यूज़ कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर जो छोटे मीडिया होते हैं, प्रिंट मीडिया या फिर आप बात करें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, बिना ज़्यादा रिसोर्सेज का इस्तेमाल किए हुए सीधे यहाँ से News को लेकर उसे News को छाप सकते हैं या News को पब्लिश कर सकते हैं। तो एक बड़ा इनिशिएटिव है, अच्छा इनिशिएटिव है। Next question, who became the fourteenth president of Pakistan? Pakistan के चौदहवें राष्ट्रपति कौन बने? आमिर मुकाम, मुसादिक मलिक, महमूद खान महमूद खान अचकजी अचकजाई, आसिफ अली जरदारी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी, आसिफ अली जरदारी।
आसिफ अली जरदारी एक पाकिस्तानी पॉलिटिशियन हैं जो जो कि चौदहवें राष्ट्रपति बने हैं पाकिस्तान के, और वो पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट्रियन यानी कि वह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट्रियन के अध्यक्ष हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सह अध्यक्ष थे। ठीक है, तो उनको बनाया गया है पाकिस्तान का चौदहवां राष्ट्रपति, fourteen president of Pakistan. Next question, what is Devin A I recently in the news? Important question है, मार्क कर लीजिएगा, एग्जाम्स में पूछा जाएगा। What is Devin A I recently in the news? तो डेविन ए आई क्या है? India's first government owned O T T platform, species of fish known for its high omega three content, world's first fully autonomous A I software engineer, या फिर एंटी ड्रोन सिस्टम। तो इस, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option C, world's first fully autonomous A I software engineer. एक यू एस बेस्ड कंपनी है कॉग्निशन, <clears throat> क्या नाम है कंपनी का? कॉग्निशन। उसने अनाउंस किया है एक लॉन्चिंग एक launch announce the launch of a new artificial intelligence chatbot called Devin. ठीक है, जो कि वो क्लेम कर रही है कि वो क्या है, वर्ल्ड्स का फर्स्ट वर्ल्ड का first fully autonomous A I software engineer है। Clear? Next question, the Prime Minister of India laid the ground work for how many megawatts of Arunachal Pradesh Dihang multipurpose hydro electric project? Bharat के प्रधानमंत्री ने अरुणाचल प्रदेश की दिहांग बहुउद्देशीय पन बिजली मतलब हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना के लिए कितने मेगावाट की आधारशिला रखी? Two seven seven zero megawatt, two double eight zero megawatt, two double six zero megawatt, two five five zero megawatt. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option B, two eight eight zero megawatt. इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Prime Minister of India laid the foundation stone of two eight eight zero यानी कि two thousand eight hundred eighty megawatt Dihang multipurpose hydro electric project of N H P C limited Arunachal Pradesh. Bharat के प्रधानमंत्री ने अरुणाचल प्रदेश में N H P C limited की two eight eight zero megawatt की दिहांग बहुउद्देशीय जल विद्युत परियोजना की आधारशिला रखी है। और इसके अंतर्गत क्या किया जा रहा है, एक two seventy eight metre high dam बनाया जा रहा है जो कि अभी तक का सबसे हाईएस्ट कंक्रीट ग्रेविटी डैम होगा इंडिया का। ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पे हमारे पूरे पंद्रह क्वेश्चन की सीरीज़ ख़त्म हुई आज की, आ, और उम्मीद करता हूँ कि ये आपको ये वीडियो और इस वीडियो का जो कंटेंट प्लस इसकी डिलीवरी काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको लगता है कि ये कहीं ना कहीं आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो रहा है और आपके फ्रेंड्स और फैमिली या और आपके जो जानने वाले हैं जो कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन में लगे हुए हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, उनके साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिए। और अगर आपको इसका कंटेंट और डिलीवरी पसंद आ रही है तो हमें मोटिवेशन देने के लिए आप लाइक भी करें, प्लस सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी दबाएं, क्योंकि यहाँ पर हम हर दिन एक नया वीडियो अपलोड करते हैं और वो वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा अगर आप बेल आइकन को दबा देंगे सब्सक्राइब करने के साथ साथ। तो यहाँ पर हम आज की क्लास को एंड करते हैं। Thank you, thank you all.